की वीडियो के मुख्य कई उद्देश्य हैं। सबसे पहले आपकी जानकारी बढ़ाना, मतलब प्रोडक्ट के बारे में आपको जानकारी जितनी ज़्यादा हो उतनी ही कम है। अगला कि किन्हीं भी प्रोडक्ट को जो ब्रांडेड प्रोडक्ट हैं उनके सब्सटीट्यूट तलाश करना। कई बार हमें ब्रांडेड प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल नहीं हो पाते तो हम उन्हें ब्लैक में भी परचेज़ करने के लिए चले जाते हैं। तो साथियों, उनके लिए आपको ज़्यादा पे करने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास में दूसरे अल्टरनेटिव हैं। आपको प्रैक्टिकल करते रहना चाहिए कि कौन से प्रोडक्ट हमारे लिए अच्छे हैं। कंपनियां जो देती हैं वो किसान यूज़ करता है। किसान क्यों प्रैक्टिकल नहीं करता कि हमें ये चाहिए कंपनियों से, तब हम उसे यूज़ करेंगे और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। किसान जिस दिन प्रैक्टिकल करने लगेगा उस दिन किसान की सारी समस्याएं दूर होंगी। किसान भाइयों, बहुत सारे ऐसे केमिकल हैं जिनके नाम अगर आप जान लेंगे तो बहुत सारे केमिकल से बहुत अच्छे रिजल्ट आप ले सकते हैं। आप प्रोडक्ट को प्रोडक्ट के नाम से न जान के उसके केमिकल के नाम से जानिए। जिस दिन आप केमिकल का नाम जानने लगेंगे उस दिन आपकी समस्याएं आधी रह जाएंगी। की वीडियो का यही उद्देश्य है। आशा करता हूं आप वीडियो को ध्यान से सुनेंगे और कुछ केमिकल्स के नाम ज़रूर जानेंगे, जिससे कि आप आगे भविष्य में उनका इस्तेमाल कर सकें और उनके उपयोग करके फ़ायदे उठा सकें। साथियों, बने रहिए वीडियो पर। आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। साथियों, Systematic insecticide बहुत सारे हैं, लेकिन मैं यहाँ बात कर लेता हूँ एक कॉमन सा प्रोडक्ट है फटेरा। फटेरा की बात करते हैं कि फटेरा जो Insecticide है इसके कौन-कौन से विकल्प हमारे पास मौजूद हैं जिनका उपयोग हम बहुत कम मात्रा में करते हैं और उनके रिजल्ट हमें सेम मिल सकते हैं और उनके इंग्रेडिएंट सेम है, रेट उसके सस्ते पड़ेंगे, लेकिन हम उसका कम जानकारी होने की वजह से उपयोग नहीं करते। साथियों, सबसे पहले जानते हैं कि फटेरा इंग्रेडिएंट होता क्या है, इसके केमिकल्स क्या हैं और ये कैसे काम करता है। तो फटेरा के अंदर chlorentraniliprole 0.4% केमिकल पाया जाता है और साथियों ये सिस्टमेटिक ढंग से काम करता है। पौधे पर अगर पत्तियों पर डाल दिया जाए तो ये पौधे के अंदर फैल जाता है और अगर खाद के साथ मिला के लगा देते हैं तो ये जड़ों के जरिए से पौधे में चला जाता है और जहाँ भी कीट छुपा होता है उसे ख़त्म कर देता है। अब फटेरा के मिले जुले बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो कि फटेरा से सस्ते हैं और सेम केमिकल, एक परसेंट भी उनका केमिकल अलग नहीं होता। सबसे पहले बात कर लेते हैं, टाटा कंपनी है, अपने आप में एक ज़बरदस्त ब्रांड है, इसमें कोई शक शंका है नहीं। साथियों, इनका एक प्रोडक्ट है असातफ के नाम से और ये एक Systematic insecticide है। इन इसमें केमिकल पाया जाता है एसीफेट, पिचहत्तर परसेंट एस पी है और ये भी एक ज़बरदस्त Insecticide है, फटेरा से सस्ता पड़ता है और इसके रिजल्ट भी फटेरा से लंबे समय तक रहते हैं और ये सस्ता होने के साथ साथ फटेरा से अच्छा उपयोगी भी है। तो साथियों, इसे अगर उपयोग करते हैं तो हमें और भी अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। साथियों, दूसरा प्रोडक्ट अगर मैं बात करूं तो यहाँ Virtako insecticide है जो कि कोराजन का सब्स्टिट्यूट है।
अगर हमें कोराजन नहीं मिल रहा है या कोराजन हमें 1600, 1700 या 1800 रुपये तक मिल रहा है प्रति एकड़ के लिए, तो Virtako यहाँ पर हमारा 1200 1300 रुपये का मिल जाता है। ये कोराजन से सस्ता भी पड़ रहा है और रिजल्ट के मामले में देखें तो कोराजन के बराबर ही इसका रिजल्ट है। इसे हम खाद के साथ भी मिला के लगा सकते हैं ये, और इसके अंदर ज़बरदस्त हमें चीज़ मिल जाती है। अगर इसके केमिकल्स की बात करें तो इसमें thiamothoxam है एक परसेंट, और अगर बात करें इसके दूसरे केमिकल की तो ये chlorentraniliprole जो कि फटेरा के अंदर 0.4 परसेंट है, इसके अंदर 0.5 परसेंट ग्रेनुअल फॉर्म में है। तो ये फटेरा से हैवी है और कोराजन के बराबर करने के लिए इसे thiamothoxam मिक्स किया गया है, जो कि एक अच्छे Insecticide है। साथियों ये ढाई किलो की पैकिंग में भी है और पाँच किलो में भी है। अगर हल्की फसलें हैं तो ढाई किलो आप लगा सकते हैं, और अगर हैवी किस्म की फसलें हैं जैसे गन्ना है, कपास है, तो उन फसलों में आप पाँच किलोग्राम इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके रिजल्ट बहुत लंबे टाइम तक रहते हैं। दूसरे इंग्रेडिएंट की अगर मैं बात करूं तो ये साथियों Dhanuka कंपनी का कवर Insecticide है। Dhanuka कंपनी अपने आप में ज़बरदस्त ब्रांड है। chlorentraniliprole 0.4 percent G R form में ही दे रहा है। कवर Insecticide के अंदर फटेरा वाले ही सेम साल्ट हैं। और लंबे समय की अगर बात करूं तो ये फटेरा के बराबर ही रिजल्ट रखता है, सेम केमिकल है और अपने आप में ब्रांड फटेरा की तरह धानुका भी है। तो साथियों यहाँ पर आप कवर Insecticide का उपयोग भी कर सकते हैं, उसके भी आपको ज़बरदस्त रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। अगले केमिकल की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर Dhaatri Systematic Insecticide है, ये भी ज़बरदस्त प्रोडक्ट है। साथियों chlorentraniliprole 0.4 percent G R form में ये भी दे रहे हैं। फटेरा की तरह बिल्कुल 0.1 परसेंट भी कहीं कोई चेंज नहीं है, ये फटेरा के बराबर ही रिजल्ट देता है। फटेरा से सस्ता पड़ता है, पचास से सौ रुपये सस्ता पड़ेगा, आप इसका रिजल्ट बराबर ले सकते हैं। साथियों अगर अगले केमिकल की बात करूं तो यहाँ पर Regent Ultra है। Regent Ultra वायर कंपनी का है और Systematic Insecticide है। अगर हम यहाँ पर रीजेंट लगाते हैं जीरो पॉइंट छः परसेंट में, तो जीरो पॉइंट छः परसेंट के रीजेंट की जगह अगर हम फिप्रोनिल जीरो पॉइंट फिप्रोनिल पाँच परसेंट में लगाएं एस सी फॉर्म में, यानी हम ग्रेन्युअल में ना लगा के उसे अगर लिक्विड में ले लें तो हमें सवा दो सौ रुपये में लगभग यहाँ दो सौ पचास एम एल साल्ट मिल जाता है एक एकड़ ज़मीन में उपयोग करने के लिए। हम इसे जस्ट डबल भी कर सकते हैं, साढ़े चार सौ रुपये का हमें या सवा चार सौ रुपये का हमें जस्ट डबल साल्ट मिल जाता है पाँच सौ एम एल एक एकड़ ज़मीन में उपयोग करने के लिए। फिप्रोनिल यहाँ पर हमें पाँच परसेंट मिल रहा है और जी आर फॉर्म में फिप्रोनिल जीरो पॉइंट छः परसेंट मिल रहा है। तो अगर हम स्प्रे के माध्यम से पाँच परसेंट फिप्रोनिल को उपयोग करेंगे तो उसके ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिलेंगे ना हमें। और उसमें अगर हम यहाँ thiamothoxam 100 ग्राम डाल देते हैं तो ये कितना ज़बरदस्त Insecticide बनेगा और इसकी टाइम लिमिट बढ़ जाएगी, पौधे के अंदर ढूंढ के मारेगा कीड़े को जहाँ भी मिलेगा। तो साथियों इस टाइप से अगर आप साल्ट का उपयोग करते हैं तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, सस्ते में आ, मिलेगा। आप जी आर फॉर्म में जो भी रिजेंट रिजेंट ले रहे हैं उसके बजाय अगर फिप्रोनिल का उपयोग करते हैं तो सेम साल्ट है, पाँच परसेंट मिल रहा है एस सी फॉर्म में, इसका उपयोग करिए ना, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे।
अगले प्रोडक्ट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर बरोज कीटनाशक है, ये भी Systematic insecticide है। फटेरा की तरह बिल्कुल सेम रिजल्ट देता है, लेकिन इसके अंदर साल्ट अलग है। जैसे हाइड्रोक्सीक्लोराइड 7.5% है। हाइड्रोक्सीक्लोराइड में आप कार्टअप खरीदते हैं, कार्टअप 0.4% आता है या 0.6% आता है या 4% में देते हैं। तो कार्टअप के बजाय हाइड्रोक्सीक्लोराइड यहाँ 7.5% मिल रहा है आपको, और इमामेक्टिन बेंजोएट भी मिल रहा है 0.2%, तो 2.5%। तो ये ज़बरदस्त कीटनाशक है। हाइड्रोक्सीक्लोराइड में अगर आप 4% ले रहे हैं तो यहाँ 7.5% आपको मिल रहा है। तो ये कार्टअप से भी हैवी कीटनाशक है और बहुत अच्छे रिजल्ट देता है। इसका उपयोग आप गन्ना में, कपास में कीट को ख़त्म करने के लिए कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। फटेरा से तो ज़बरदस्त रहेगा। साथियों अगर बात करूं अगले कीटनाशक की तो कॉस्को कीटनाशक है, Systematic insecticide है और इसमें chlorentraniliprole 0.4% ग्रेनुअल फॉर्म में मिल रहा है। ये 50 से 100 रुपये सस्ता पड़ जाता है आपके फटेरा से। तो फटेरा में और इसमें 1% का भी कहीं कोई फ़र्क नहीं है। रिजल्ट की अगर बात करें तो ये PI company का है, ब्रांडेड प्रोडक्ट है, तो इनका भी रिजल्ट आपको ज़बरदस्त देखने को मिलेगा। तो आप ये प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि हम फटेरा के पीछे ही भगें। तो साथियों यहाँ पर आपको मैंने काफ़ी कुछ प्रोडक्ट्स के बारे में बात करी। अगला केमिकल है यहाँ पर Diesel insecticide. आप दूसरे कंपनी का जब भी आप फिप्रोनिल परचेज करते हैं या रीजेंट परचेज करते हैं वायर कंपनी का, तो वहाँ पर साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये के रेट मिलते हैं आपको चार से पाँच किलोग्राम मटेरियल के, जो जी आर फॉर्म में आता है। साथियों यहाँ पर Diesel insecticide 0.6% में ग्रेनुअल फॉर्म में ही मिल रहा है और वो रीजेंट से काफ़ी सस्ता है। तो वहाँ पर तो आप regent ultra ले रहे हैं 0.6% में, यहाँ Diesel insecticide में 0.6% में नॉर्मल आपको ग्रेनुअल फॉर्म में मिल रहा है। तो कितना ज़बरदस्त यहाँ पर फ़र्क देखने को मिल रहा है कि वहाँ पर आपको अल्ट्रा के लिए काफ़ी ज़्यादा पैसे पे करने पड़ रहे हैं और यहाँ पर सेम साल्ट आपको सस्ते में मिल रहा है। तो आप Diesel insecticide का भी उपयोग कर सकते हैं और ये यहाँ पर देखा जाए तो gharda कंपनी का है और ज़बरदस्त रिजल्ट है इसके। तो किसान भाइयों ने भी इसके फीडबैक अच्छे दिए हैं, तो पॉजिटिव फीडबैक हैं। आप इसका उपयोग भी आप रीजेंट की जगह कर सकते हैं, आपको अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिलेंगे। तो साथियों आज मैंने यहाँ पर कई सारे प्रोडक्ट के बारे में, उनके केमिकल्स के बारे में बताया कि जहाँ पर आप प्रोडक्ट यूज़ करने जा रहे हैं वहाँ केमिकल के नाम से भी उन्हें प्रोडक्टों को जानने की कोशिश करिए। साथियों आशा करता हूँ आपको ये जानकारी ठीक लगी होगी। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। साथियों अगर आपको लगता है कि ये दूसरे साथियों के लिए जानकारी उपयोगी साबित हो सकती है तो आप उनके लिए शेयर ज़रूर कर दें और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।